Welcome to my YouTube channel Arya and Aditya classes. इसके अंदर आज हम देखेंगे NCERT का, NCERT जो आपका सीबीएसई बोर्ड का है, सीबीएसई बोर्ड में इसमें आपका chapter नंबर थ्री, chapter का नाम है अंडरस्टैंडिंग quadrilaterals. तो इसके बारे में हम जो है इसमें आज इसके इंट्रोडक्शन पार्ट को हम देखेंगे। तो ये आपका जो है इसमें इंट्रोडक्शन पार्ट है, इंट्रो पार्ट है इसका, इसका part 1, इसको दो पार्ट में मैं इसको कंप्लीट कर दूंगा। पहला हमारा जो है इसमें देखिए plane surface. Plane surface क्या होता है? Plane surface हमें जैसे join a number of point without lifting a pencil. यदि मैंने यहाँ से पेंसिल चलाई ये यहाँ पे, अब ये जो लाइंस है ये कई पॉइंट से मिलकर बनी हुई होती है, लेकिन इसमें plane surface जो होता है इसकी कंडीशन ये होती है कि एक बार आपने जैसे ये पॉइंट ये रखा आपने और इसको आपने उठाना नहीं है, ये आपका बन गया, ये आपका plane surface हो गया। तो पहला तो आपको यहीं यहाँ पर ये plane surface मेन जाना यहाँ पे जरूरी है कि plane surface होता क्या है। जैसे यहाँ पे मैंने ये रेक्टेंगल बनाया है, ये आपका ट्रायंगल है, तो ये सब plane surface है। अब इसके बाद हम जानते हैं कि सिंपल सिंक जो आपका simple closed curve, simple closed curve क्या होता है। तो सिंपल क्लोज्ड कर्व क्या होता है? सिंपल क्लोज कर्व के अंदर ये होता है कि ये तो पूरा एक तो एक क्लोज होना चाहिए। इसके बाद जैसे मैं मान लीजिए मैंने कोई यहाँ पे एक सर्कल बनाया, क्या आप इसके अंदर क्या बता सकते हैं कि कहाँ से मैंने इसको शुरू किया या कहाँ पे मैंने इसका एंड किया? तो मेन कंडीशन जो सिंपल क्लोज्ड कर्व होता है इसमें ये कंडीशन इसकी ये होती है कि आप ये जजमेंट नहीं कर पाते हैं कि इस स्टार्टिंग या एंडिंग पॉइंट क्या होता है, और इसमें एक पॉइंट दूसरे पॉइंट के ऊपर ओवरलैप नहीं होता है, ये इसकी कंडीशन है। तो यहाँ पे मैंने देखिए शॉर्ट में लिखा हुआ है पॉइंट not overlap और कांट जज जज स्टार्टिंग ऑफ एंडिंग एंडिंग पॉइंट। तो इस तरह के जो आपकी फिगर्स होंगे वो सिंपल क्लोज कर्व कहलाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट है अ क्लोज कर्व। अब a close curve not simple, पहले इससे पहले हमने देखा था कि सिंपल क्लोज कर्व, अब क्लो, क्लोज कर्व तो होगा लेकिन सिंपल नहीं होगा। अब ऐसा क्यों बोला जाता है सिंपल नहीं है? क्योंकि इसके अंदर हम ये देखते हैं कि इस तरह का हमारा फिगर है लेकिन इसमें कट आ रहा है, देखिए, तो ये एक सिंपल क्लोज कर्व नहीं होगा, तो कट नहीं होना चाहिए। क्लोज तो है, ये कहीं से ओपन नहीं है, तो a simple curve not simple, तो ये आपको ये पता हो गया। उसके बाद थर्ड वाला आता है हमारा जानना जो इस chapter के अंदर जरूरी है कि simple curve that is not closed. तो सिंपल कर्व देखिए इसमें कर्व तो है, कर्व तो है लेकिन ये क्लोज नहीं है, ये ओपन है, तो इसको बोलते हैं simple curve that is not close. इस तरह कोई भी इमेजेस हो सकती हैं, ये हो गया, ठीक है।
आपका ये हो गया। तो ये सब आपका simple curve that is not close इनको बोलते हैं। उसके बाद not a simple curve. अब not a simple curve का मतलब ये है यहाँ पर कि यहाँ पर आप यदि देखते हैं कि ये सिंपल कर्व भी नहीं है, क्योंकि ये आपस में क्या कर रहे हैं, ये कट कर रहे हैं। तो ये not a simple curve का एक एग्जाम्पल यहाँ पर है। तो इसके अंदर हमने चार चीज़ें जो यहाँ पे आनी है चैप्टर के अंदर वो हमने इसमें कवर किया। नेक्स्ट हमें जो जानना ज़रूरी है इस चैप्टर के अंदर कि पॉलीगन क्या है। पॉलीगन क्या है, तो पॉलीगन के लिए पॉलीगन बोलते हैं अ सिंपल क्लोज्ड कर्व। ये क्या होते हैं, एक सिंपल क्लोज्ड कर्व होते हैं, इसलिए मैंने पहले जो है सिंपल क्लोज कर्व हमने कवर किया। और ये ओनली लाइन सेगमेंट, मेन चीज़ यहाँ पे यही ध्यान देना है कि इस क्लोज कर्व होना चाहिए और लाइन सेगमेंट होना चाहिए। जैसे यहाँ पे देखिए रेक्टेंगल है, ये ये क्या है, एक लाइन, ये लाइन से मिलकर बना हुआ है और क्लोज्ड भी है ये। अब यहाँ पे दूसरी तरह एग्जांपल देखते हैं, लाइन से तो ये बना हुआ है लेकिन ये ओपन है, तो ये आपका जो है पॉलीगन नहीं होगा। यहाँ पर देखिए ये बना तो ये भी लाइन से है लेकिन यहाँ पे ओपन है, तो ये आपका जो है पॉलीगन नहीं होगा। लेकिन इसके अंदर ये एग्जाम्पल्स जो हैं ये पॉलीगन के एग्जाम्पल्स होंगे। तो यहाँ पर आपको plane surface, simple close curve और पॉलीगन के बारे में आपको जानकारी यहाँ पर आपको अच्छी तरह से पता चल गई है। अब पॉलीगन के अंदर हम यहाँ पे देखते हैं यदि थ्री साइड्स है और थ्री वर्टिसेस हैं तो इसको जो है हम इसको बोलते हैं ट्रायंगल बोलते हैं। इसमें थ्री साइड्स होंगी। उसके बाद हेक्सागोन क्या होता है, हेक्सागोन के अंदर थ्री साइड्स होती हैं, इनको हम साइड्स बोलते हैं। यहाँ पर देखिए थ्री, फोर, फाइव और सिक्स साइड्स हैं, ठीक है। तो हेक्सागोन के अंदर सिक्स है। तो इसी तरह अब हम एक लाइन से एक बार देख लेते हैं। ट्रायंगल के अंदर थ्री होती है, quadrilateral के अंदर फोर और पेंटा, पेंटा, पेंटा से पांच ऐसा शब्द आता है, साउंड आता है। तो पेंटा के अंदर आपका पेंटागन के अंदर फाइव साइड्स होंगी, हेक्सागन का सिक्स मैंने बता दिया। उसके बाद हेप्टा, हेप्टा, सेप्टा ऐसा याद कर सकते हो आप। तो सेवन, ऑक्टा, हम्म, ऑक्टोपस, आप ऑक्टोपस आपने सुना होगा। तो उसी तरह जिसे उसमें आठ उसके पैर होते हैं, उसकी आठ टांगें होती हैं। तो इस तरह ऑक्टागन में को आप इसमें एट साइड्स होंगी। उसके बाद हम्म, नैनोगन इसमें नाइन होगी। उसके बाद डेकागन में आपका टेन साइड्स होती हैं। तो यहाँ पर हमने जो है टेन साइड्स के बारे में हमने जाना। उसके बाद नेक्स्ट हमारा इसके अंदर जो हमें कवर करना है कि कॉन्वेक्स और concave polygon क्या होते हैं। कॉन्वेक्स और concave polygon इसको जानने के लिए चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि हमने चार जो है यहाँ पे इमेज बनाया हुआ है और यहाँ पर हमने दो बनाया हुआ है। अब यहाँ पे मेन कंडीशन हम कैसे पता लेंगे कौन सा कॉन्वेक्स है कौन सा कॉनकेव। तो पहली कंडीशन यहाँ पर देखो, एक तो ये केव की तरह दिख रहा है, देखिए एक तो ये केव की तरह दिख रहा है, मतलब ये अंदर की तरफ ऐसे झुके हुए हैं।
और इसमें इस तरह की कोई भी कंडीशन ऐसी नहीं बन रही है। तो एक तो ये कॉनकेव की पहचान है, कॉनकेव आपने पहचान गए तो कॉन्वेक्स आप बता सकते हैं। दूसरी पहचान क्या होती है कि इसके जो डायगोनल होते हैं, जो अंदर ये कनेक्टिविटी, ये जो डायगोनल ये आपस में, तो ये जो है ये अंदर ही होते हैं। लेकिन यदि इसके अंदर अपन देखें तो यहाँ पर आपका ये, ये यदि आप बनाते हैं तो इसके बाद ये आपका ये बाहर की तरफ हो जाएगा। तो इसका एक डायगोनल जैसे यहाँ पे ये देखिए बाहर की तरफ है, तो ये बाहर की तरफ हमें इससे ही पता चलता है। तो इससे आपको कॉन्वेक्स और कॉनकेव जो है पॉलीगन के बारे में आपको पता चल गया। अब कॉन्वेक्स में क्या, ये देखिए मैंने लिखा भी यह है कि डायगोनल शेप के जो है अंडर होते हैं, ठीक है। तो डायगोनल जो होता है आपका शेप के अंदर होता है और यहाँ कॉनकेव में डायगोनल जो होते हैं आउट ऑफ the shape भी होते हैं। अब उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम कि रेगुलर पॉलीगॉन और इरेगुलर पॉलीगॉन क्या होते हैं। रेगुलर और इरेगुलर पॉलीगॉन के बारे में हम यहाँ पे जानते हैं। रेगुलर पॉलीगॉन के में क्या होते हैं कि इसमें जितनी भी साइड्स होते हैं और जितने भी एंगल्स होते हैं ये सब क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर यदि मान लीजिए ये फोर सेंटीमीटर का है तो ये भी फोर सेंटीमीटर, ये भी फोर सेंटीमीटर, ये पूरे साइड्स फोर सेंटीमीटर्स के ही होंगे और एंगल भी इनके सेम होते हैं। सेम इस तरह आपके इसमें ये चीज़ें आपको रेगुलर पॉलीगॉन इनको बोलते हैं, तो रेगुलर शब्द आपको लगा होगा। उसके बाद इरेगुलर जो पॉलीगॉन होते हैं इसमें ऑल साइड्स और एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल नहीं होते हैं। तो इसके अंदर हमने यहाँ पर जो है plane surface, simple close curve और not a simple close curve, उसके बाद simple curve, not a simple close simple curve वो हमने देखा। उसके बाद पॉलीगन जाना, कितने तरह के हमने पॉलीगन इसमें ये और भी पढ़े, और कॉनकेव कॉन्वेक्स हम के बारे में हमने जाना, और पॉलीगन रेगुलर और इरेगुलर पॉलीगन के बारे में हमने इस पे जाना। आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके लिए आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। Thank you for watching my channel Arya and Aditya classes. Part two के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।